मध्य प्रदेश में इन दिनों सीडी मामले को लेकर घमासान मचा है। नेता प्रतिपक्ष के बयान ने BJP और संघ नेताओं की नींद उड़ा दी है। कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि जो बातें नेता प्रतिपक्ष कर रहे हैं, उसके सबूत पूर्व सीएम कमलनाथ के पास भी हैं। तो आखिर क्या है सीडी का मामला, जिससे परेशानी में फंस सकती है शिवराज सरकार? देखते हैं ये रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में कांग्रेस विधायक Sunil Saraf पर नए साल का जश्न मनाना भारी पड़ गया। उनका हवा में पिस्टल लहराते हुए एक वीडियो वायरल हो गया, जिसे देखने के बाद राज्य के गृह मंत्री Narottam Mishra ने कांग्रेस विधायक के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए। लेकिन इससे विपक्षी दल कांग्रेस नाराज हो गई। नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने कहा कि कांग्रेस विधायक पर बिना कसूर एफआईआर दर्ज करा दी गई, वो कोई गलत काम नहीं कर रहे थे। गलत काम तो BJP और आरएसएस से जुड़े लोग कर रहे हैं। डॉक्टर सिंह ने दावा किया कि उनके पास BJP और संघ से जुड़े बड़े नेताओं की अश्लील सीडी है। ये सीडी उनके पास एक मित्र के जरिए आई है, लेकिन राजनीति में वो इस तरह के चरित्र हनन की कोशिश नहीं करते। अगर BJP अध्यक्ष बीडी शर्मा को ये सीडी देखनी है तो मेरे घर आए, उनका फूल माला पहनाकर स्वागत किया जाएगा और उनके नेताओं की करतूत दिखाई जाएगी। BJP अध्यक्ष चाहे तो सीडी की कॉपी भी घर ले जाएं। कांग्रेस नेता ने BJP को चुनौती दी है कि सरकार अगर वीडियो के आधार पर एफआईआर कर रही है तो अपने लोगों पर भी करे। डॉक्टर गोविंद सिंह के दावे से अब पूर्व सीएम कमलनाथ के पुराने बयान को भी जोड़कर देखा जा रहा है। उन्होंने कहा था कि हनी ट्रैप से जुड़ा एक पेन ड्राइव उनके पास है, जिसमें BJP और संघ के कई नेताओं की अश्लील फिल्म है। पूर्व सीएम के दावे के बाद पिछले साल 2 जून को पुलिस कमलनाथ के आवास पर पेन ड्राइव मांगने पहुंच गई थी, लेकिन कमलनाथ अपने बयान से पलट गए थे और साफ कह दिया था कि उनके पास कोई पेन ड्राइव नहीं है। लेकिन अब नेता प्रतिपक्ष के बयान से BJP की चिंता बढ़ गई है। दावा किया जा रहा है कि इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनावों से पहले BJP नेताओं के वीडियो वायरल हो सकते हैं, जिससे BJP चुनावों में पूरी तरह से बैकफुट पर आ जाएगी। वैसे दबाव में तो BJP अभी से दिख रही है, जिस कारण वो सीडी को अभी ही सार्वजनिक करने की चुनौती विपक्ष के नेता को दे रही है। db live ki report.